दोस्तों, आज मैं आपके लिए समुद्र किनारे पड़ी हुई मिली पांच ऐसी चीजें लेकर आया हूं जिन्होंने पूरी दुनिया को चौंका दिया, क्योंकि इनका रहस्य आज तक वैज्ञानिक भी नहीं सुलझा पाए। इसीलिए आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साल दो हज़ार चौदह में समुद्र किनारे लाखों की संख्या में जेलीफिश जैसे दिखने वाले अजीब जीव देखने को मिले, जिनमें से अधिकतर मर चुके थे पर कुछ अभी भी जिंदा थे, जिनका शरीर कांच के जैसे ट्रांसपेरेंट था, जो काफी खूबसूरत लग रहे थे। पर आखिर ये सभी समुद्र किनारे कैसे आ गए? माना जा रहा था कि तेज हवाएं या फिर तूफान इन्हें अपने साथ किनारे पर ले आया होगा, जो बाकी जेलीफिश के जैसे जहरीली तो नहीं होती, लेकिन अगर आप इसे छूने के बाद अंगुलियों को आंखों पर टच करते हो तो आपको तेज जलन महसूस होगी। इसीलिए जब भी आपको ये दिखाई दे तो भूलकर भी इन्हें टच ना करें। सैन फ्रांसिस्को के बीच पर सौ साल से भी पुराना एक टॉम्ब स्टोन मिला, जिस पर एमा बोसवर्थ नाम लिखा हुआ था और करीब एक महीने बाद एक और टॉम्ब स्टोन वहां मिला। उसके बाद कहीं और भी मिले, जो शायद पास ही में मौजूद ऐसे कब्रिस्तान का था जो पानी का स्तर बढ़ने की वजह से अब समुद्र में डूब चुका था। जुलाई के महीने में जब कुछ लोग समुद्र किनारे घूमने के लिए निकले तब उन्हें वहां पर कुछ रहस्यमयी और पीले रंग की अजीब चीजें पड़ी हुई मिली, जो पूरे बीच पर फैली हुई थी। किसी को भी ये नहीं पता था कि आखिर ये है क्या, इसीलिए वो सभी इसके नजदीक जाने से भी डर रहे थे। लेकिन इस बात का अंदाजा सबको था कि ये चीज पानी से ही निकल कर आई है। अठारह सौ छियानवे में दो लड़के जब अपनी साइकिल से जा रहे थे तो उन्हें किनारे पर एक विशाल जीव मिला जिसने उन्हें डरा दिया था। पहले उन्हें लगा कि वो एक विशाल व्हेल मछली है, पर पास जाने पर वो कुछ और ही थी, मानो जैसे जायंट ऑक्टोपस का सिर हो, जो मरने के बाद लहरों के साथ किनारे पर आ गया। सोचो अगर उसका सिर इतना बड़ा था तो उसका शरीर कितना विशाल होगा। रशिया के साइबेरिया इलाके में एक दिन लोगों को कुछ ऐसा दिखा जिसने वहां मौजूद सभी लोगों को चौंका दिया, क्योंकि उस जगह बहुत सारे बर्फ के गोले थे, जो लोगों के लिए काफी अजीब था, क्योंकि उन्होंने पहले कभी वहां ऐसा नजारा नहीं देखा था। कुछ गोले के आकार इंसानों से भी बड़े थे, यहाँ तक कि वो इतने मजबूत थे जिन्हें तोड़ने के बजाय आरी से काटना पड़ा, जो आज भी वैज्ञानिकों के लिए रहस्य बना हुआ है। दोस्तों, क्या मुझे इस वीडियो के लिए आपका एक लाइक मिलेगा, जिसे देने में आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा?